रिसेंटली एक टीवी एक्टर विराफ पटेल ने अपनी लोंग टाइम गल्फरेंट सोनाली खन्ना से शादी की और वो भी बहुती बिरले अंदाज में जहां एक और बाकी बहुत से लोग अपनी शादियों में बहुत जादा खर्च करते हैं वहीं इन दोनों ने अपनी शादी में मातर 150 रुपे ही खर्च के जहां एक और बाकी लोग सोने चांदी या हीरे की अंगूठियां एक्शेंज करते हैं वहीं विराफ ने सोनाली को रबड की अंगूठी पहनाई अब इसके पीछे की सोच की वजह जानके आपको फक्र महसूस होगा उनके अनुसार शादी में होने वाले खर्च के पैसों को वो कोविट के खिलाफ लड़ाई में डोनेट करना चाहते हैं कमाल की सोच है उनकी गाईज इनकी सोच को मेरा सलाम आज हर को ये चाहता है कि उसके चेहरे पे ग्लो हो अब चाहे वो लड़का हो या लड़की तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को चेहरे पे ग्लो लाने के कुछ धरेलू तरीके बताता हूँ सबसे पहले है steam यानि की भाप लेना जब आप 5-6 मिरट के लिए दिन में भाप लेते हैं तो आपके skin के अंदर जो poruses में गंदगी फसी होती है उसे बाहर निकाल देता है और आपकी skin को fresh बना देता है दूसरा है गुलाब जल यानि की rose water गुलाब जल यानि की rose water आपकी dull skin को भी fresh कर देता है अब इसे आप face pack में डाल की भी use कर सकते हो और directly भी आप इसे छिडख सकते हो अपने चहरे पे और गंदगी साफ कर सकते हो और तीसरा है coffee beans या coffee का powder इसके लिए आपको क्या करना है coffee का powder लेना और उसमें कच्चा दूद मिलाना है और फिर उस mixture से अपने चहरे को scrub करें 5-6 मिनट के लिए guys आपका चहरा एकदम glow करने लगेगा ये घरेलू तरीके आपको कैसे लगे चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा क्या आपको पता है कि इर्फान खान की पहली Hollywood फिल्म Jurassic Bird दुनिया की सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्मों की सूची में छटे स्तान पर थी जिसने लगबग 1.67 बिलियन डॉलर के कमाई की थी अब ये success story तो बहुत लोगों को पता है लेकिन इसके पीछे की struggle story वो बहुत कम लोग जानते हैं इर्फान खान की जिन्दगी में एक वक्त ऐसा भी था जब उनकी जेब में इसी सीरीज की पहली फिल्म Jurassic Park को देखने तक के पैसे नहीं थे जब वो मुंबई आये थे तो उनोंने AC repair mechanic की तरह अपना काम शुरू किया था लेकिन अपनी मेहनत के दम पे वो अपनी जिन्दगी में ऐसे मुकाम पर पहुँच गए जहां पर जिस फिल्म को देखने के उनके पास पैसे नहीं थे उसी सीरीज की फिल्म को उनोंने अबिनीता के तोर पे साइन किया गाइज इसलिए कहते हैं कि अपने आप पे विश्वास रखो और महनत करते चले जाओ एक दिन आपका वक्त जरूर बतलेगा आज कल लड़कों और लड़कियों को सेल्फी लेने का और फोटोस किचवाने का बड़ा शोक होता है ऐसी एक लड़की ने बहुत ही खुबसूरत गार्डन में एक फोटो किचवाई जब वो वापस घर आई और उसने फोटो को दुबारा देखा तो फोटो तो बहुत अमेजिंग थी लेकिन उसमें गरबर हो गए उसमें एक माली जो की पोधो को पानी दे रहा था वो भी आ गया अब उस लड़की ने अपने एक दोस्त जो की एडिटर था उसको उस माली को हटाने को कहा तो उस लड़के ने माली को तो हटा दिया लेकिन साथी साथ उस पार्क की रोना को भी खतम कर दिया अब एक उजार से पार्क में लड़की खड़ी थी ऐसी फोटो उसने बना दी अब ऐसा करके उसने एक शानदार मैसेज देने की कोशिश की आपको इससे क्या सीख मिली चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा मार्केटिंग आपके बिजनस का एक बहुत इंपोर्टन पार्ट होता है और अगर आप अपने प्रोड़क्ट की मार्केटिंग बहुत अच्छे से करते हैं मार्केटिंग बोर्ट इंस्टोल करवाए हैं क्या खास बात है इनकी मैं आपको बताता हूँ इन क्रियेटिव मार्केटिंग बोर्ट में दिनके अलग-अलग समय आपको कौन सा बर्गर या फिर मैक डोनल्ड का कौन सा प्रोड़क्ट अच्छा लगेगा या भाएगा उस पे छाया का निशान पड़ता है और दिन में सूरज के चड़ने के साथ साथ वो बदलते रहता है आपको मैकडोनल्ड का ये क्रिटिव मार्केटिंग आइडिया कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा अगर आपको तैरना नहीं आता है और गलती से भी अगर आप कहीं किसी सिचुवेशन में डूबने लगें तो इन चीजों का ध्यान रखेगा सबसे पहले घवराईएगा मत क्योंकि जब आप घवराने लगते हैं तो मास पेशियां जादा ओक्सीजन खीचने लगती है जिससे ओक्सीजन की कमी हो सकती है और इस सिचुवेशन में यह आपके लिए खतरना को सकता है नमबर दो अपने सिर को उपर रखें और समाने तरीके से सांस लें फेफडों में जब हवा जाती है तो वो आपको तैरने में भी मदद करती है नमबर थ्री गाईज अपने शरीर को खड़ा रखने की बजाएं लेटाएं और अपने सिर को पीछे की तरफ रखें और फिर धीरे धीरे अपने पैर चलाएं और किनारे की तरफ बढ़ने की कोशिश करें इस तरह से आप दूबने से बच सकते हैं गाईज ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए योट्यूब पे हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को शेर करिए और लाइक करना मत बूलेगा मिलता अगली वीडियो में